हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल बेसिक स्टडी 2.0 में। दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं नाइन्थ क्लास का फिजिक्स, जो चैप्टर नंबर तीन है। चैप्टर का नाम है बल तथा गति के नियम, जिसमें अति लघु उत्तरीय प्रश्न तथा लघु उत्तरीय प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। <clears throat> वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा। और तो चलिए, आपका पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। क्वेश्चन कर रहा है, निम्नांकित में किसका जड़त्व अधिक है? ठीक है, तो देखेंगे। चलिए, तो किसका जड़त्व जो है अधिक है, तो ए में दिया हुआ है एक रबर की गेंद एवं उसी आकार का पत्थर जो है जिसका जड़त्व अधिक है, और दूसरा है एक साइकिल और एक रेलगाड़ी जिसमें रेलगाड़ी का जड़त्व जो है अधिक होगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है आपका सी में पाँच रुपये का एक सिक एक एक सिक्का एवं एक रुपये का एक सिक्का जो है, तो जिसमें जिसका जड़त्व जो अधिक होगा पाँच रुपये सिक्का का जड़त्व जो है इसमें अधिक होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, न्यूटन के गति का कौन सा नियम जो है जड़त्व का नियम कहा जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रथम गति का नियम जो है जड़त्व का नियम कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन कहता है गति का कौन सा नियम जो है बल की परिभाषा देता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा गति का प्रथम नियम जो है ये बल का परिभाषा देता है। ठीक है, नेक्स्ट है, नेक्स्ट है फोर नंबर क्वेश्चन, किसी पिंड का त्वरण कब शून्य होता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जब बाहरी असंतुलित बल जो है शून्य हो तब पिंड का त्वरण भी क्या होगा, शून्य ही होगा। ठीक है, ये रहा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव नंबर क्वेश्चन है, किसी वस्तु के द्रव्यमान और वेग के सम्मिलित प्रभाव को किस भौतिकी राशि से व्यक्त करते हैं? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा संवेग से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर, संवेग के परिवर्तन की दर किस राशि को सूचित करते हैं? तो ये जो है बल को सूचित करता है। ठीक है, बल को हम एफ से भी सूचित करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है सेवन नंबर, एक पिंड पर लगे बल और उसमें त्वरण उत्पन्न के बीच क्या संबंध है? तो आपका राइट आंसर होगा किसी वस्तु पर लगा बल जो है वस्तु के द्रव्यमान और उसके त्वरण के गुणनफल के बराबर होता है। इसका सूत्र हो जाएगा एफ बराबर एम ए। एफ जो है बल को दर्शाता है, एम जो है मास को यानी कि द्रव्यमान को दर्शाता है, और ए एक्सेलरेशन मतलब त्वरण को दर्शाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ है, बल एक अदिश राशि है या सदिश राशि है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बल जो है एक सदिश राशि है। कौन सी राशि है? बल सदिश राशि है। ठीक है, नेक्स्ट है नाइन नंबर क्वेश्चन कि संवेग का एसआई मात्रक क्या है? तो संवेग का एसआई मात्रक जो है केजी मीटर पर सेकेंड है। ठीक है, क्या है? केजी मीटर पर सेकेंड है। ठीक, और किलोग्राम प्रति मीटर सेकेंड भी बोल सकते हैं। ठीक है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा।
दस नंबर क्वेश्चन है, असंतुलित बल किसी वस्तु पर कैसा त्वरण उत्पन्न करता है? तो ये शून्य या अशून्य बल जो है उत्पन्न करता है। शून्य अशून्य कह रहा है कि शून्य करता है या अशून्य करता है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा अशून्य बल उत्पन्न करता है। क्वेश्चन है कि असंतुलित बल जो है किसी वस्तु पर कैसा त्वरण उत्पन्न करता है, यानी कि शून्य करता है या अशून्य, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा अशून्य करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है ग्यारह नंबर, न्यूटन के तृतीय गति के नियम को लिखे, ठीक है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा न्यूटन के तृतीय गति नियम में प्रत्येक क्रिया के बराबर जो है विपरीत प्रतिक्रिया होती है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है, और ये जो क्वेश्चन है ये अति लघुत्तरीय प्रश्न है। कौन सा है? अति लघुत्तरीय, अति लघुत्तरीय प्रश्न है, ठीक है। इसके बाद जो है लघुत्तरीय प्रश्न आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है बारह नंबर क्वेश्चन है, क्या क्रिया एवं प्रतिक्रिया एक ही पिंड या भिन्न पिंडों पर कार्य करते हैं? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कि भिन्न भिन्न पिंडों पर यह कार्य करते हैं। क्या करते हैं? भिन्न भिन्न पिंडों पर यह जो है कार्य करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है तेरह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित तथ्यों की व्याख्या किस प्रकार के जड़त्व से होती है? तो आप इसका राइट आंसर जो है अगले पेज में देखेंगे। तो यह है आपका तेरह नंबर क्वेश्चन का आंसर। पहला है जो कूदने के पहले जो मनुष्य दौड़ता है यह गति के जड़त्व है, ठीक है। दूसरा है साइकिल सवार द्वारा पैडल चलाना बंद करने के बाद भी साइकिल सड़क पर कुछ दूर तक गति में रहती है, तो ये आपका गति के जड़त्व का नियम है, ठीक है। नेक्स्ट है ये जो है ग का, ये तेरह नंबर का ही है, यात्री पीछे की ओर झुक जाता है जब रेलगाड़ी एकाएक चल पड़ती है, तो ये विराम के जड़त्व का नियम है, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट जो है चौदह नंबर क्वेश्चन, एक पिंड का त्वरण अपने गमन के दौरान जो है पाँच गुना हो जाता है, क्या उस पर लगा हुआ बल भी बदल जाता है? यदि हाँ तो कितने से बदलता है? तो आपका राइट आंसर है पाँच गुना से बदलता है। कितनी गुना से बदलता है? पाँच गुना से बदलता है, ठीक है। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, जीरो पॉइंट टू के जी जो है द्रव्यमान का एक पिंड स्थिर मेज पर रखता, रखा, रखा है तो उसका संवेग क्या होगा? तो आपका ये सोल्यूशन है, ये आपका सूत्र लगेगा इसमें P बराबर एम भी, ठीक है, एम गुने भी, तो P बराबर जो हो जाएगा एम की जगह है द्रव्यमान जो दिया है two point sorry zero point two K G है और भी जो है वेग दिया है जीरो मीटर पर सेकेंड है। तो आपका किसी भी राशि में जब जीरो से गुना किया जाता है तो आपका सभी के सभी क्या हो जाता है, शून्य हो जाता है, जीरो हो जाता है, आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा शून्य हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह नंबर, कोई ट्रक दस किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से चल रहा है और उतने ही वेग से कोई छोटा कंकर भी चल रहा है, इनमें किसका संवेग जो है अधिक होगा? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ट्रक का संवेग जो है अधिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ट्रक का संवेग जो है अधिक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है सत्रह नंबर, गति के उस नियम का नाम लिखे जो निम्नलिखित में लागू होता है। तो पहला है पानी में तैरना, ये जो है किस नियम पर लागू होता है न्यूटन का? तो तृतीय नियम पर लागू होता है, ठीक है। नेक्स्ट है मेज पर बड़ी पुस्तक का वही रहना, ये क्या कहलाता है? मेज पर पड़ी पुस्तक, सॉरी पड़ी पुस्तक पर वही रहना क्या कहलाएगा? तो ये प्रथम नियम कहलाएगा न्यूटन का, ठीक है। गोली को छोड़ना, तो ये न्यूटन का जो है तृतीय नियम कहलाएगा, क्या कहलाएगा? तृतीय नियम, ठीक है। तीसरा नियम कहलाएगा, कौन सा नियम? तीसरा नियम नियम कहलाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है अठारह नंबर क्वेश्चन है, घर्षण बल की दिशा क्या होती है, ठीक है। तो घर्षण बल की जो दिशा होती है क्या होती है? तो घर्षण बल लगने वाले बल के विपरीत दिशा में होती है, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, जीरो पॉइंट वन के जी का एक पिंड चिकनी एवं समतल सतह पर जो है चार मीटर पर सेकेंड के एक समान वेग से चल रहा है और उस पर लगा हुआ बल जो है कितना है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जो है इस पर लगा हुआ बल जो है, चूंकि त्वरण शून्य है इसलिए बल भी क्या होगा? शून्य होगा। इसमें त्वरण क्या दिया हुआ है? शून्य दिया हुआ है, ठीक है, तो ये भी क्या होगा? शून्य होगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है आपका बीस नंबर क्वेश्चन, टू एन से यानी न्यूटन पर एक बल जो है टू के जी द्रव्यमान के एक पिंड पर कार्य करता है करता है, यहाँ है हो जाएगा, ठीक है, है तो उसमें त्वरण क्या होगा, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा ए बराबर जो है एफ बटा एम हो जाएगा, ठीक है, एक्सेलरेशन बराबर बल बटा द्रव्यमान हो जाएगा। तो ए बराबर जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, टू दिया हुआ है न्यूटन और बटा में कितना हो जाएगा, एम है, मास कितना दिया है, टू के जी दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, टू के जी दिया हुआ है, तो यहाँ पर टू बटा टू हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है, आंसर वन हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, किसी वस्तु पर 25 न्यूटन का बल लगाने से जो है उसमें 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न होता है, तो वस्तु का द्रव्यमान कितना होगा, यानी क्या होगा, ठीक है। तो इस सूत्र पे बनेगा ये जो है क्वेश्चन जो है एफ बराबर ए में, एफ जो है, एफ जो है किसको दर्शाता है, एफ जो है बल को दर्शाता है, ठीक है, और एम जो है, एम जो है द्रव्यमान को दर्शाता है, द्रव्यमान को दर्शाता है, ठीक है, और ए जो है, ए जो है त्वरण को दर्शाता है, किसको दर्शाता है, त्वरण को दर्शाता है, ठीक है। तो ये रहा, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ये जो है एफ, एफ बराबर कितना दिया हुआ है, पच्चीस दिया हुआ है, ठीक है, और एम गुने जो है एम नहीं दिया हुआ है, और ए जो दिया हुआ है पाँच मीटर पर सेकेंड स्क्वायर दिया हुआ है, तो ये जो इधर गुना में है इधर आपको इससे भाग दीजिएगा इसमें, तो पाँच बार में कट जाएगा, तो आपका राइट आंसर जो हो जाएगा एम बराबर पाँच हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर जो है आपका अति लघुत्तरीय प्रश्न जो है खत्म हो चुका है। अब चलेंगे लघुत्तरीय प्रश्नों पर, देखेंगे इसमें सभी लघु लघुत्तरीय प्रश्नों का इसमें देखेंगे। इसके बाद जो है, चलिए पहला क्वेश्चन आपका है। चलिए ये रहा आपका पहला क्वेश्चन जो है, बल की परिभाषा दे और इसका एसआई मात्रक भी बताना है। तो सबसे पहले परिभाषा देखेंगे कि बल वह भौतिक कारक है जो किसी वस्तु के स्थिति के स्थिति में परिवर्तन ला देता है या लाने की चेष्टा करता करता है, बल कहलाता है। बल का ऐसा ही मात्रक हो जाएगा, न्यूटन हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? न्यूटन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, दूसरा नंबर क्वेश्चन है, ठीक है, नीचे दिए गए उदाहरण में गेंद का वेग कितनी बार बदलता है? फुटबॉल के खेल में एक खिलाड़ी जो है एक गेंद पर किक लगाकर जो है उसे अपनी टीम के दूसरे खिलाड़ी बी तक जो है पहुंचाता है, ठीक है, और बी उस गेंद को किक जब लगातार लगाकर जब गोल की ओर जो है पहुँचाने का प्रयास करता है तो विपक्षी टीम का जो गोलकीपर जो है सी गेंद को पकड़ता है और अपनी टीम के खिलाड़ी डी की ओर जो है किक लगाता है। तो उस कारक यहाँ पर इसका उसे कारक भी पहचान करे, ठीक है। इस कारण जो है, अच्छा इस कारण जो है यहाँ पर कारण होगा, इस कारण जो है उसे पहचान करना है जो प्रत्येक अवस्था में जो है बल प्रदान करता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा गेंद का वेग तीन गुना बदलता है, ठीक है। बल के कारक जो है क्रमशः ए हो, हो जाएगा, दूसरा में हो जाएगा बी और तीसरा में जो हो जाएगा सी हो जाएगा। इस प्रकार से आपका आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन है कि संतुलित और असंतुलित बलों की जो है परिभाषा देना है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा किसी वस्तु पर एक साथ जो है कार्य कर रहे बलों का परिणामी यदि शून्य हो तो वह बल संतुलित कहलाएगा, ठीक है। अगर अशून्य परिमाणी बल को असंतुलित कहते हैं, अशून्य परिमाणी बल अगर होगा तो उसको हम क्या कहेंगे, असंतुलित बल कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है फोर नंबर क्वेश्चन आपका इसी में है, जड़त्व का नियम क्या है और इसे किस वैज्ञानिक ने प्रतिपादित किया था। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जड़त्व किसी वस्तु का वह गुण है जिसके कारण जो है वह अपने विराम अवस्था अथवा एक सरल रेखा में एक समान गति अवस्था में परिवर्तन का विरोध करते हैं, ठीक है। तो इसका जो है क्या कह रहा था, किस वैज्ञानिक ने प्रतिपादित किया था, ठीक है, किस वैज्ञानिक ने यहाँ पर दे रखा है, तो यह गैलीलियो ने जड़त्व के नियम को जो है प्रतिपादित किया था, गैलीलियो ने। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, गैलीलियो, ठीक है। नेक्स्ट है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव नंबर, यहाँ बलों के समूह द्वारा उत्पन्न हो सकने वाले प्रभाव का उल्लेख करना है, ठीक है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा बलों का समूह किसी भी वस्तु पर लगाकर तीन प्रभाव उत्पन्न कर सकता है। पहला है, कौन कौन कर सकता है तो देखेंगे, पहला है बलों का समूह किसी वस्तु की चाल में परिवर्तन ला सकता है, दूसरा है बलों का समूह किसी वस्तु की गति की दिशा में परिवर्तन ला सकता है, और तीसरा है बलों का समूह किसी वस्तु की आकृति को बदल सकता है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। छह नंबर क्वेश्चन है, न्यूटन के प्रथम गति नियम को लिखे और उसकी व्याख्या करें, ठीक है।
तो आपका राइट आंसर है प्रत्येक वस्तु अपनी विराम की अवस्था अथवा सरल रेखा में जो है एक समान गति की अवस्था बनाए रखती है, जब तक कि उस पर जो है वस्तु, जब तक कि उस वस्तु पर कोई बाहरी असंतुलित बल कार्य न करे, ठीक है। तो ये आपका आंसर रहा। चलिए सात नंबर क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है जड़त्व क्या है और यह कितने प्रकार का होता है, ठीक है। दोस्तों <clears throat> अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट में बताइएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है सेवन का, सेवन नंबर क्वेश्चन का नेक्स्ट पेज में देखेंगे आंसर। चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन का आंसर है कि जड़त्व जो है किसी वस्तु का वह गुण है जो गति अथवा विराम की अवस्था को बनाए रखता है। जड़त्व दो प्रकार के यहाँ होता है, कितने प्रकार का? तो पहला है विराम का जड़त्व। विराम का जड़त्व क्या है? तो जब कोई वस्तु विराम की अवस्था बनाए रखता है तो उसे विराम जड़त्व में कहा जाता है, ठीक है, विराम का जड़त्व कहा जाता है। दूसरा है कि जड़त्व का नियम गति का जड़त्व है। पहला विराम का जड़त्व था, जड़त्व दो प्रकार का है, पहला विराम का जड़त्व है, दूसरा है जो गति का जड़त्व है, ठीक है। तो गति का जड़त्व क्या कहता है कि किसी वस्तु का वह गुण जिसके कारण वस्तु गति की अवस्था को बनाए रखना चाहती है, ये जो है गति का जड़त्व कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आठ नंबर, जड़त्व और द्रव्यमान के संबंध को स्पष्ट करना है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कि किसी वस्तु का द्रव्यमान जो है अधिक होता है, उसका जड़त्व भी अधिक होता है, अर्थात वस्तु का द्रव्यमान ही उसके जड़त्व की माप है। क्या है? वस्तु के द्रव्यमान ही उस वस्तु का क्या है? जड़त्व है। जड़त्व जो है और द्रव्यमान में यही संबंध होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है नौ नंबर, देखेंगे क्या शून्य बाह्य असंतुलित बल जो है अनुभव करती है, वस्तु अशून्य वेग से गति कर सकती है, और यदि हाँ तो वस्तु के वेग के परिमाण एक एवं शून्य सॉरी एवं दिशा पर लगने वाली शर्तों का उल्लेख करना है, और यदि नहीं तो क्या, और नहीं तो क्यों, ये इसका कारण जो है स्पष्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे आंसर है कि हाँ, क्या है ये जो है वो शर्तों का उल्लेख करेगा तो हाँ है आंसर। यदि शून्य बाह्य असंतुलित बल अगर एफ बराबर जीरो हो तो अनुभाविक अनुभव करती है वस्तु न्यूटन के प्रथम नियम में सरल रेखा पर एक समान गति के अवस्था में जो है होगी, अर्थात उसके वेग का परिणाम और दिशा दोनों नियत होंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट जो है दस नंबर क्वेश्चन, हम एक लड़की के बक्स सॉरी लकड़ी के बक्से को 200 न्यूटन का बल लगाकर उसे नियत वेग से फर्श पर धकेलते हैं तो क्या बक्से पर लगने वाला घर्षण बल क्या होगा? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका कि बक्सा नियत वेग से चल रहा है, ठीक है, और इसीलिए जो है उस पर परिणामी बल जो है शून्य होगा, अर्थात बक्से पर लगने वाला घर्षण बल जो है दो सौ न्यूटन का ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, तो देखेंगे कह रहा है कि किसी बस के अकस्मात जो है अचानक चल पड़ने पर जो है यात्री पीछे की ओर झुक जाते हैं, तो ऐसा क्यों होता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा, जब कोई बस या रेलगाड़ी रुकने के बाद एकाएक चलना शुरू करती है तो उस पर सवार व्यक्ति के पैरों और फर्श के बीच जो है घर्षण, घर्षण जो है घर्षण के कारण पैर भी चलना शुरू कर देते हैं, जबकि उसके शरीर का जो ऊपरी भाग जो होता है, शरीर का आधा से ऊपरी भाग जो है जड़त्व के कारण विराम अवस्था में बना रहता है, यानी कि वो जड़त्व मतलब विराम की अवस्था में रहता है, रुका हुआ अवस्था में, और इस कारण जो है वह गति के विपरीत दिशा में झुक जाता है, यानी पीछे की ओर झुक जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर कि चलती हुई बस में खड़ा व्यक्ति जो है ब्रेक के एकाएक लगाए जाने पर आगे की ओर क्यों झुक जाता है, तो ऐसा क्यों होता है? तो इसका राइट आंसर है, चलती हुई बस में अचानक ब्रेक लगने से उसमें सवार व्यक्ति के पैर रुक जाते हैं, किंतु शरीर का ऊपरी भाग जो है जड़त्व के कारण गति में बना रहता है और फलस्वरूप जो है वही होता है जो गत, वह गति की दिशा में जो है क्या होता है, झुक जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए तो तेरह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है चलती गाड़ी से कूदना क्यों खतरनाक है, व्याख्या करें। खतरनाक तो ही है, चलिए देखेंगे, कूदेंगे तो पता चलेगा। चलिए नेक्स्ट है, सॉरी इसका आंसर हो जाएगा, चलती हुई बस के साथ जो है उसमें सवार व्यक्ति भी गति की अवस्था में बनी हुई रहती है। जब वह बस के बाहर कूदता है और तो उसके पैर जो है जमीन पर घर्षण के कारण विराम में आ जाती है। मतलब घर्षण जब होता है तो पैर चाहेगा रुकना, रुकना चाहेगा, किंतु उसके शरीर का ऊपरी भाग जो है जड़त्व के कारण गति में बना रहता है, तो पैर तो घर्षण के साथ अथी संपर्क में है तो वो तो चाहेगा रुकना, और पैर से ऊपर का जो भाग है वो जड़त्व के कारण गति में बना रहता है। फलस्वरूप वह व्यक्ति वह जो है बस की गति की दिशा में गिर पड़ता है और जख्मी हो जाता है, हाथ पैर टूट जाता है। अतः गिरने से बचने के, के व्यक्ति को बस की गति की दिशा में कुछ दूरी तक दौड़ कर धीरे धीरे अपनी गति को कम करनी चाहिए ताकि वह गिरने से बच सके। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका चौदह नंबर। चौदह नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, फिसलन वाली जमीन पर चलना कठिन होता है, इसका व्याख्या करना है। तो फिसलन वाली जमीन पर चलना कठिन क्यों होता है, तो यहाँ पर कारण देखेंगे। क्वेश्चन आंसर है कि फिसलन वाली जो ज़मीन पर चलना अधिक कठिनाई होती है क्योंकि फिसलन वाली ज़मीन पर घर्षण बहुत कम होता है। इसका कारण जो है आ, मेरा आ, पैर जो है हम लोग का फिसल जाता है और इसके कारण जो है गिर पा गिर जाते हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह नंबर। तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी पेड़ की शाखा को तीव्र से हिलाने पर यानी कि जोर से हिलाने पर आ, कुछ पत्तियाँ जो है झड़ जाते हैं यानी कि नीचे गिर जाती है, ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा क्यों होता है इसके बारे में जानेंगे। तो क्या कह रहा है, पेड़ की शाखा को जोर से हिलाने पर जो है शाखा को गतिमान हो जाती है, उसकी जो डालियाँ है गतिमान हो जाती है, परंतु पत्तियाँ विराम के जड़त्व के कारण स्थिर रहती है। देखिए डालियाँ तो गति में हो जाती है और पत्तियाँ जो है विराम के जड़त्व के कारण जो है स्थिर ही रहती है। अतः वह कमजोर या सूखी पत्तियाँ डाल से क्या होता है, टूट कर गुरुत्व के गुरुत्व बल के अधीन जो है वो नीचे गिर जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है सोलह नंबर क्वेश्चन है, सोलह नंबर है, जब किसी छड़ी से एक दरी को पीटा जाता है धूल के कण बाहर आ जाते हैं, ऐसा क्यों होता है, कारण स्पष्ट करना है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा, जब किसी छड़ी से, यहाँ दाढ़ी नहीं होगा दरी होगा, क्या होगा यहाँ पे, दरी होगा, दरी, ठीक है, दरी होगा यहाँ पे, दाढ़ी टाइपिंग हो गया है। चलिए देखेंगे, दरी को पीटा जाता है, जब किसी छड़ी से दरी को पीटा जाता है तो दरी गतिमान हो जाता है, किंतु धूल कण जो है जड़त्व के कारण विराम में रहते हैं और गुरुत्व के बल के अधीन जो है नीचे गिर जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन है, दौड़ते हुए घोड़े के एकाएक रुक जाने पर सवार आगे की ओर फेंका जाता है, ऐसा क्यों होता है? तो ऐसे पहले तो हम पहले वाले क्वेश्चन में भी देख लिए हैं कि गाड़ी से जब अचानक जो है रुकती है तो क्या होता है, अचानक जब चल पड़ती है तो क्या होता है, उसी प्रकार के क्वेश्चन है। ये जब घोड़े दौड़ते हुए एकाएक रुक जा, जाते हैं तो सवार व्यक्ति जो आगे की ओर क्यों रुक जाता, फेंका जाता है, ऐसा क्यों होता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा, दौड़ते हुए घोड़े पर सवार व्यक्ति के शरीर का जो निचला हिस्सा घोड़े के संपर्क में होने के कारण गतिशील रहता है, जबकि ऊपर का हिस्सा जो है विराम की जरूरत के कारण विराम ही रहता है, फलस्वरूप घोड़े पर सवार व्यक्ति जो है आगे की ओर फेंका जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है अठारह नंबर क्वेश्चन, ठीक है, अठारह नंबर क्वेश्चन है कि दरी खींचने पर जो है, दरी खींचने पर उस पर खड़ा व्यक्ति उलट जाता है, क्यों ऐसा होता है? तो दरी खींचने पर उस पर खड़ा व्यक्ति उलट जाता है क्योंकि शरीर का निचला हिस्सा दरी खींचने से गतिशील हो जाता है, जबकि शरीर का ऊपरी हिस्सा विराम की जरूरत के कारण जो है विराम में ही रहता है, रहना चाहता है, जिसके फलस्वरूप दरी पर खड़ा व्यक्ति उलट जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, बस की छत पर रखे सामान को रस्सी से क्यों बांधा जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा, बस की छत पर रखे सामान को रस्सी से इसलिए बांधा जाता है कि सामान विराम के जरूरत के कारण जो है विराम में ही रहना चाहता है सामान जो है, लेकिन बस के चलने पर सामान गतिशील हो जाता है और अचानक ब्रेक लगने पर सामान गिर न जाए इसलिए जो है रस्सी से बांधा जाता है। नेक्स्ट है बीस नंबर, संवेग की परिभाषा देना है यहाँ पर, इसका एसआई मात्रक क्या है? तो संवेग जो है वस्तु के द्रव्यमान तथा उसके वेग के गुणनफल को क्या कहते हैं, संवेग कहते हैं। इसका एसआई मात्रक हो जाएगा किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड हो जाएगा। नेक्स्ट है इक्कीस नंबर क्वेश्चन, न्यूटन के द्वितीय गति नियम को लिखकर उसकी व्याख्या करना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इक्कीस नंबर क्वेश्चन का, किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर जो है उस वस्तु पर लगने लगे बल के समानुपाती होती है और यह परिवर्तन उस बल की दिशा में होती है, ठीक है। नेक्स्ट है बाईस नंबर क्वेश्चन है, खिलाड़ी क्रिकेट बॉल का कैच लेते समय जो है अपने हाथ को पीछे की ओर खींच लेता है, ऐसा क्यों होता है? तो क्योंकि जब खिलाड़ी कैच लेता है तो बॉल हाथों पर धक्का यानी बल मारता है, ठीक है, और तब उसका संवेग जो है शून्य हो जाता है। अंगुलियों के बीच बॉल आते ही हाथों को वह यदि पीछे हटाता है तो संवेग परिवर्तन का समय जो है अंतराल बढ़ जाता है। पीछे खींचने पर समय जो है उसको हाथ में आने का समय जो है उसका परिवर्तन का समय जो है बढ़ जाता है, ठीक है। और अतः संवेग परिवर्तन की दर और इसलिए हाथ पर जो है लगता बल कम हो जाता है और जिसे वह सहन कर लेता है। यदि वह बॉल जो है को शीघ्र रोके तो हाथ पर बड़ा बल कार्य करेगा, जिससे हाथों को काफ़ी चोट लग सकती है और बॉल हाथ से छूट भी सकती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट है तेईस नंबर क्वेश्चन है, न्यूटन के तृतीय गति के नियम की व्याख्या करना है, तृतीय। तो नेक्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रत्येक क्रिया के बराबर जो है विपरीत प्रतिक्रिया होती है न्यूटन के तृतीय गति के नियम अनुसार। और जैसे कि तैरना या नाव खेना, नाव से किनारे पर कूदना या कुवैत से जल निकालना, ये आपका आंसर हो जाए, एग्जाम्पल हो जाएगा। ठीक है, व्याख्या इसका है कि घोड़े का गाड़ी खींचना, ठीक है, जितने बल से घोड़ा गाड़ी को खींचता है उतने ही बल से गाड़ी घोड़े को विपरीत दिशा में खींचती है। घोड़े द्वारा गाड़ी पर लगाया गया बल जो है, बल क्रिया बल है, तो गाड़ी द्वारा घोड़े पर लगाया गया बल जो है प्रतिक्रिया बल है, यानी विपरीत है। ठीक है, चौबीस नंबर क्वेश्चन है, यदि क्रिया सदैव प्रतिक्रिया के बराबर हो तो स्पष्ट कीजिए कि घोड़ा गाड़ी को कैसे खींच पाता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा, तो आंसर है घोड़े घोड़े द्वारा जो है गाड़ी पर जो लगाया गया बल जो है क्रिया प्रतिक्रिया बल के जो है उदाहरण है। ठीक है, घोड़े द्वारा गाड़ी पर लगाया गया बल जब गाड़ी के पहिए पर विपरीत दिशा में लगते घर्षण बल से अधिक होता है तब तब ही जो है गाड़ी आगे बढ़ती है और घोड़ा यह बल अपने टापों से पृथ्वी पर तिरछी दिशा में बल लगाकर पैदा करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, नेक्स्ट है आपका संवेग संरक्षण के सिद्धांत की व्याख्या करना है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा न्यूटन के द्वितीय गति के नियम को स्पष्ट होता है, से स्पष्ट होता है कि यदि वस्तु पर कोई बल आरोपित न हो तो उसके संवेग में कोई परिवर्तन नहीं होगा, अर्थात संवेग नियत बना रहेगा, संवेग संरक्षण का सिद्धांत कहलाता है। ठीक है, जैसे कि हो जाएगा बंदूक का प्रतिक्षेप, बंदूक से छोड़ा हुआ छोड़ा गया गोली, रॉकेट का नुदन, ठीक है, ये हो जाएगा <clears throat> एग्जाम्पल। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, रॉकेट या जेट विमान वायुमंडल रहित आकाश में कैसे चलता है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा रॉकेट में एक दहन कक्ष होता है, ठीक है, जिसमें नीचे की ओर एक छिद्र होता है और जब ईंधन तेजी से जलता है तो गर्म कैसे छिद्र से तेजी से पीछे की ओर निकलती है तथा रॉकेट आगे की ओर बढ़ता जाता है। रॉकेट द्वारा गैसों पर लगाया गया बल जो है, बल है तो इसके फलस्वरूप गैस द्वारा रॉकेट पर विपरीत दिशा में लगाया गया बल प्रतिक्रिया बल है, इसलिए प्रतिक्रिया बल के कारण रॉकेट आगे की ओर जो है <clears throat> आगे की ओर गति करता है <clears throat> या उड़ पाती है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका कि सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, एक अग्निशमन कर्मचारी को तीव्र गति से बहुयात मात्रा में पानी फेंकने वाली रबर की नली को पकड़ने में कठिनाई क्यों होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा पानी फेंकने वाली रबर की नली में जब पानी बहुयात मात्रा में तीव्र गति से निकलता है तो गति के तीसरे नियम के अनुसार वह नली जो है। नेक्स्ट है, नली जो है पर पीछे की ओर समान बल लगता है, अर्थात कर्मचारी को तीव्र गति से जो है बहुआत बहुयात मात्रा में पानी फेंकने वाली रबर की नली को पकड़ने में कठिनाई होती है, ठीक है। नेक्स्ट है अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, जब एक लड़का सड़क पर खड़े ट्रक को धक्का लगाता है तो परंतु ट्रक गतिशील नहीं हो पाती है, ऐसा क्यों होता है, ठीक है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा। <clears throat> आंसर है लड़के द्वारा ट्रक पर आरोपित जो बल के विरुद्ध सड़क पर सड़क ट्रक पर जो है बराबर परिणाम का घर्षण बल लगाता है, जो लड़के द्वारा लगाए गए बल को संतुलित कर देता है, अतः ट्रक पर परिणामी बल शून्य हो जा हो, पा, हो जाता है, इसीलिए ट्रक गतिशील नहीं हो पाता है। नेक्स्ट है, चलिए दोस्तों <clears throat> तो आपका क्वेश्चन यहीं पर खत्म होता है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट जरूर बताइएगा कि कैसा रहा वीडियो, और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा, ठीक है। चलिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।